जय हिंद दोस्तों, आप सबों को स्वागत करते हैं हम एक आज के इस नए वीडियो में, जिसमें क्या है कि आज हम क्लास 10th का साइंस का चैप्टर 1 लेसन 1 का कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं। तो पहला क्वेश्चन करें कि संयोजन अभिक्रिया एवं वियोजन अभिक्रिया में अंतर स्पष्ट करें। ठीक है, संयोजन अभिक्रिया देखिए, जैसे नाम से ही पता चलता है, संयोजन का मतलब होता है जुड़ना या जोड़ना। करें संयोजन अभिक्रिया यानी कि वैसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक बड़े पदार्थ का निर्माण करते हैं, संयोजन अभिक्रिया कहलाती है। जैसे, जैसे में क्या है, C plus O two arrow C O two, arrow का मतलब होता है बनना और सी का मतलब होता है कार्बन प्लस ओ टू माने ऑक्सीजन, मतलब कार्बन और ऑक्सीजन जब आपस में मिलते हैं दोनों मिलकर बनते हैं क्या है, तो कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, नंबर 2 इसका उदाहरण है S plus O two arrow dash मतलब मिलकर बनता क्या है, तो sulphur dioxide S O two. S का मतलब सल्फर, ओ मतलब ऑक्सीजन गैस, मतलब सल्फर और ऑक्सीजन गैस जब आपस में मिलेंगे तो मिलकर हमारा बनेगा sulphur dioxide gas S O two. अब एक संयोजन अभिक्रिया का जो विपरीत होता है इसको बोला जाता है वियोजन अभिक्रिया। वियोजन का मतलब होता है टूटना। अब वियोजन अभिक्रिया को जो है अपघटन अभिक्रिया भी कहा जाता है। वियोजन अभिक्रिया या तो अपघटन अभिक्रिया। आप कह रहे वियोजन अभिक्रिया हम किसे कहते हैं, तो कह रहे हैं कि वैसी अभिक्रिया जिसमें एक बड़े पदार्थ टूटकर क्या है दो या दो से अधिक छोटे पदार्थ का निर्माण करते हैं, उसको वियोजन अभिक्रिया कहा जाता है, वियोजन अभिक्रिया कहलाती है। अब हम जस्ट क्या करें, इसी को उल्टा करते हैं, यानी सी ओ टू पहले लिखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड गैस। जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस टूटता है क्या चीज़ बनता है, carbon plus oxygen, C plus O two, यानी कि C O two carbon dioxide gas, arrow क्या बनता है कार्बन प्लस ऑक्सीजन। नेक्स्ट होता है S O two sulphur dioxide gas, S O two sulphur dioxide gas. Sulphur dioxide जब टूटता है क्या बनता है सल्फर प्लस ऑक्सीजन, यानी कि S plus O two sulphur plus oxygen. Next question हमारा है, एक है विस्थापन अभिक्रिया और विस्थापन अभिक्रिया में अंतर स्पष्ट करें। तो विस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं, तो कह रहा है वैसी अभिक्रिया जिसमें एक अभिकारक दूसरे को हटाकर स्वयं उसका स्थान ग्रहण कर लेता है, विस्थापन अभिक्रिया कहलाता है। विस्थापन का मतलब स्थान परिवर्तन, उसको बदल देता है।
जैसे कह रहा है कि Z N plus C U S A four, Z N का मतलब होता है जस्ता या zinc, plus C U S A four मतलब कॉपर सल्फेट, मतलब जिंक और कॉपर सल्फेट को जब मिलाया जाता है, जब अभिक्रिया कराया जाता है तो सब बनता क्या है, zinc sulphate. Z N S O four zinc sulphate बनता है। और क्या है कि जो कॉपर विस्थापित हो जाता है, मतलब देखिए कॉपर के साथ अभी क्या है एस ओ फोर है, जेड एन अलग है, लेकिन जब अभिक्रिया दोनों करता है तो क्या करता है कि एस ओ फोर के साथ कौन मिल जाता है, जेड एन, और सी यू को अलग कर देता है, सी यू को विस्थापित कर देता है। यही हमारा कहलाता है विस्थापन अभिक्रिया। एक और उदाहरण देख लीजिए, A G plus C U S A four, A G माने सिल्वर माने चांदी, सिल्वर प्लस कॉपर सल्फेट को जब मिलाया जाता है तो बनता है silver, silver sulphate plus copper. मतलब देख लीजिए एस ओ फोर के साथ अभी क्या है सी यू, ए जी जब इसे अभिक्रिया करता है तो A G S O four बन जाता है और कॉपर को विस्थापित करता है। ये हमारा कहलाता है विस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन मतलब उसका स्थान परिवर्तन कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है का द्विविस्थापन अभिक्रिया, जैसे नाम से पता चलता है द्वि माने दो, विस्थापन माने स्थान परिवर्तन, मतलब दोनों का स्थान परिवर्तन होता है, अदला बदली होता है, हमारा कहलाता है द्विविस्थापन अभिक्रिया। जैसे देख लीजिए कह रहे कि वैसी अभिक्रिया जिसमें मूलकों अथवा आयनों, मूलकों अथवा आयनों का मतलब क्या होता है, आयन मतलब ऋण आयन और धन आयन, धन आयन यानी नेगेटिव और पॉजिटिव, मतलब लेन देन जो होता है उसका आदान प्रदान होता है, क्या है, द्विविस्थापन अभिक्रिया कहलाता है। जैसे B A C L two यानी barium chloride, B A C L two मतलब barium chloride plus N A two S A four, मतलब बेरियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट को जब मिलाया जाता है तो बनता है हमारा barium sulphate plus sodium chloride. मतलब देख लीजिए बी ए के साथ हमारा अभी क्या है सी एल टू और एन ए के साथ क्या है एस ए फोर होता है। इसमें क्या है बी ए के साथ हमारा देखिए क्या हो गया एस ए फोर, मतलब ई इसके साथ आ गया बी एस ए फोर, और एन ए टू के साथ क्या आ गया सी एल, मतलब दोनों का अदला बदली हुआ, दोनों का अदला बदली होता है, इसी वास्ते इसको बोलते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। देखिए इसमें सी एल टू अभी बी ए के साथ था, सी एल आ गया एन ए के साथ, और S A four N A के साथ था, ये आ गया बी ए के साथ, दोनों अदला बदली हो गया। एक और उदाहरण देख लीजिए, N A C L plus A G N O three, यानी एन ए सी एल मतलब sodium chloride plus A G N O three मतलब सिल्वर नाइट्रेट, यानी कि सोडियम क्लोराइड और सिल्वर नाइट्रेट जब मिलाया जाता है तो बनता है क्या कि ए जी सी एल मतलब silver chloride plus N E N O three मतलब सोडियम नाइट्रेट बनता है। मतलब देखिए सी एल अभी किसके साथ है, एन ए के साथ, और सी एल किसके साथ यहाँ पर आ गया ए जी के साथ, और एन ओ थ्री किसके साथ था ए जी के साथ, ये किसके साथ आ गया देखिए एन ए के साथ, मतलब दो सी एल इसके साथ आ गया और एन ओ थ्री इसके साथ आ गया, दोनों का अदला बदली हुआ। अब दोनों का अदला बदली होता है वो हमारा कहलाता है द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो यह वीडियो यदि आप सभी विद्यार्थियों के लिए थोड़े से भी हेल्पफुल रही होगी तो आप लोग इस वीडियो को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। जय हिंद, धन्यवाद।